आप सभी का स्वागत है Kaizen Innovation यूट्यूब चैनल में और आज हम बताएंगे कि जूम ऐप के अंदर आप आपकी जो मीटिंग जो चल रही है उसको आप लॉक कैसे कर सकते हो, उसी के बारे में हम आपको आज जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो मीटिंग लॉक करने की जो फंक्शनैलिटी है, जो फीचर्स है, वो हमें कब और कैसे यूज़ करना चाहिए। मान के चलो कि आपका एक मीटिंग चल रहा है, ठीक है, चाहे वो मीटिंग आपके, आपके ऑफिस के मैनेजर के साथ चल रहा हो या कोई कंपनी के सीईओ का उनके एम्प्लॉय के साथ चल रहा हो या कि कोई टीचर है उनके स्टूडेंट के साथ चल रहा हो या फिर आपका कोई कलीग के साथ चल रहा हो, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कुछ टॉप सीक्रेट्स होते हैं उसी के बारे में कुछ अगर डिस्कशन चल रहा हो, तो अगर आप आपकी जो मीटिंग है उसको लॉक नहीं करोगे तो ताकि होगा क्या, कोई भी बंदा है ना, इसमें आपको लोगों को पता ही है कि इसके अंदर मीटिंग आईडी डालना होता है, तो कोई भी बंदा रैंडमली कोई मीटिंग आईडी डालेगा और इन केस अगर वो मीटिंग आईडी लग गया तो वो उसके अंदर डायरेक्टली इस तरह से ज्वाइन हो जाएगा। तो ये जो फीचर्स है उसके अंदर ये होगा कि अगर वो आप जिस जिसको भी आपने इन्विटेशन किया है वो एक बार इन्वाइट हो गए आपके रूम के अंदर, ठीक है, आपकी जूम ऐप के अंदर जो भी आपने रूम क्रिएट किया है या इन्विटेशन से आपने मीटिंग क्रिएट की है, उसके बाद कोई भी बंदा दोबारा, कोई भी नया बंदा वो ऐड नहीं हो पाएगा विदाउट your permission. उसके अंदर आपका जो मीटिंग है वो एक लॉक हो जाएगा, उसके बाहर कोई अब जा भी नहीं पाएगा और कोई नया बंदा एंटर भी नहीं हो पाएगा। ताकि इससे होगा क्या कि आपका जो भी डिस्कशन चल रहा है वो टॉप सीक्रेट आप लोगों के पास ही रहे। इसके लिए ये फीचर ज़रूरी होना चाहिए कि आप जब भी कोई मीटिंग ऑन करते हो तो डेफिनेटली कि आपके जितने भी बंदे अगर आ गए उसके बाद वो ऑप्शन आप लॉक कर दो ताकि आपकी जो भी डिस्कशन चल रहा है वो सेफ और सिक्योर रहे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हमें अपने जूम ऐप पे जाना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने जूम ऐप ओपन कर दिया और यहाँ पे मुझे कोई भी एक मीटिंग क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने जस्ट स्टार्ट मीटिंग पे कर लिया है क्लिक, ठीक है, यहाँ पे स्टार्ट मीटिंग पे मैंने कर दिया है क्लिक। यहाँ पे आप लोगों को पता है यहाँ पे एक मीटिंग क्रिएट होगा पहले और उसके बाद मेरे को ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो generally I hope meeting
successfully हो गया है क्रिएट, ठीक है। अभी हमें करना क्या है कि यहाँ पे ये जो ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं, मोर लिखा हुआ है, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे मीटिंग सेटिंग लिखा हुआ है, वहाँ पे आपको क्लिक करना रहेगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन देखने को मिल रहा है लॉक मीटिंग, उसको आपको इनेबल कर देना है। जैसे आप इनेबल करके यहाँ पे क्लोज कर देना है, मतलब आपका जो भी मीटिंग चल रहा होगा वो कंप्लीटली सिक्योर रहेगा, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया है। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको कंप्लीटली समझ में आ गया होगा कि किस वजह से और क्यों हमें यूज़ करना है लॉक मीटिंग वाला ऑप्शन। अगर अभी भी आपको कुछ समझ में ना आए, किसी तरह की परेशानी हो, तो हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, हम जरूर से आप लोगों की मदद करेंगे। हेल्प करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। So thank you guys to watching my video, bye, take care. मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।